दोस्तों आज हम जानने माले ब्लोगर की कमेंट सेक्षन के बारे में और आपको पता ना हो तो आपको बता दे हम ये ब्लोगर की एक कोर्स चला रहे हैं जिसमें हम ब्लोगर के सारी डिटेल्स को कवर कर रहे हैं सारी फीचर्स को कवर कर रहे हैं आज हम कमेंट्स के बारे में यहां से आप comments कर सकते हैं तो यहां पर मैं लिख देता हूँ my first comment ठीक है और मैंने यह किया है अपनी Google ID से यहां पर देख सकते है Google ID है मेरी then again हम यहां पर एक और comment करेंगे जो की होगी anonymous या hidden आदमी तरह से होगी मतलब आपका नाम नहीं जाएगा यहां पर लिख देता हूँ hidden comment ठीक है तो यह anonymous पर मैंने किया है नहीं कि मेरा नाम नहीं जाएगा एक anonymous टाइप रहेगा वहां से और मेरा comment यहां पर हो गया और यहीं पर मैं लिख हूंगा एक तीसरे option से जो की है नाम और URL नाम अपना दे सकते हैं तो मैंने यहां पर अपना नाम दिया और URL में आप देना चाहिए दीजिए नहीं देना चाहिए मत दीजिए continue पर क्लिक कीजिए अच्छा invalid URL दे रहा है तो continue कीजिए आपके नाम से भी हो सकता है अगर आप साइट का URL भी देना चाहिए तो URL में बताओंगे यह कहां लगएगा एक मिनिट मैं URL भी दे देता हूं यहां पर मैंने कुछ भी नाम रखा और इसी URL को मैं यहां पर दे देता हूं ठीक है continue करता हूं और यहां पर करता हूं कि नेम एंड यूरल तो यह तीनों आप्शन सभी में एवलेबल नहीं होंगे और यह क्यों नहीं होंगे यहां पर जब आप सेटिंग में जाएंगे क्यों नहीं होंगे मैं बता देता हूँ पहले तो यहां पर कमेंटिंग का ओप्शन मिलेगा आपको यहां से तो यहां पर देखिए who can comment में लिखा है everyone including anonymous मतलब कि कोई भी comment कर सकता है यह अगर google पर कर देंगे तो केवल वहीं लोग comment कर पाएंगे जिनकी गूगल आइडियों में जैसे कि यह हमारा आइडी है उपर आपको प्रोफाइल दिख रहा है और only member of this blog करेंगे तो जिसने आपके ब्लॉग को सब्सक्राइब किया होगा वहीं केवल comment कर सकता है तो यह हमने बताया था कि कैसे सब्सक्राइब करवाते हैं पिछले वीडियो में तो पिछली वीडियो आप देख सकते हैं फ़र्स्ट वाली वीडियो में हमने बताया था यूजर भी गूगल अकाउंट करना ठीक रहता है मैं commenting की बता देता हूं यह तो कोई भी कैसे भी कुछ भी लिख के भाग जाता है तो इसको इस पर स्टीक रहने दीजिए और comment moderation को always कर लिजिए ताकि जितने भी comments हो उनका आपके पास एक approval के लिए message है ठीक है तो देखिए यहां पे तो हमने comments में गए यहां प करता हूं यहां पर anonymous देखिए सबसे first comment हम ने किया था ऐसे जिसमें मेरा नाम आया है और इस पर click करूंगा तो मेरी blogger की profile खुल जाएगी देख सकते हैं तो यहां से मैं इसकी sites को visit कर सकता हूं कि कौन था यह कौन नहीं था इससे पता लग जाता है और यह hidden comment है इसमें unknown है इ यह on नहीं होता है जैसे हमने सेटिंग से बताया और यह ने में यूरल के तो देखिए इसका नेम जो है इस नेम पर उस पोस्ट का हमने यूरल दिया था इस पर click करेंगे तो वहीं माला सेम पोस्ट यहां पर खुल के आए ठीक है तो यह तीन टाइप से हो गए यह आप कैस से कर सकते हैं अभी कमेंट मोडरेशन हमने लगा है तो एक बर कमेंट मोडरेशन का हम चेक कर लेते हैं यहां पर लिख देते हैं अप्रूब my comment, ऐसे करके, यहाँ पर मैंने publish किया, तो यह publish नहीं होगा, यहाँ पर देख सकते हैं, तीन comments है, अभी refresh करूँगा मैं, तो यह फिर थीन ही रहेंगे, देखे न, इसको हो जाने चाहिए थे, चार लेकिन अभी रहा है, तीन, क्यूँ, क्यूँ कि वह वाला comment यहाँ से, मैं refresh क और यहां से क्लिक कर सकते हैं कितने कॉमेंट है पबलिस्ट कितने हैं स्पैम कितने हैं और मोडरेशन के लिए मतलब कितने हैं इस पर क्लिक करके आप इसको स्पैम कर सकते हैं इस पर करके करके यहां पर देखें मार गये स्पैम यह चला जाएगा आपका कहां ऐसे करेंगे तो यह approve my comment की जगह पर लिखा हुआ आएगा this comment has been removed by user और admin ऐसा कुछ करके और यहाँ पर delete पर करेंगे तो यह delete हो जाएगा और यहाँ पर click करेंगे तो यह approve हो जाएगा ठीक है publish करता हूँ यहाँ खाली होगे अब यहाँ देखिए जो unknown से था इसको हम remove करते हैं तो देखिए वहाँ का system कैसे हो जाएगा यहाँ पर रहेगा चार comment होगा लेकिन रिमूव हो जाएगा comments चार होगे देख सकते हैं अब देखिए यहाँ पर यह message आ गया जो हमने anonymous जो किसी ने भी कर दिया है तो रिमूव करेंगे तो कुछ ऐसा दिखाएगा ठीक है और यह name and URL वाला है system और यह है आपका अप्रूव मैं कमेंट जो हमने अभी अभी अप्रूव किया है यहाँ से भी क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल को विजिट कर सकते हैं इसने कमेंट किया किसे नहीं क्यों है और यहाँ पर नेमन यूरल पर क्लिक करेंगे तो वहीं पोस्ट हमारी खुल गया जाएगे देखिए फोर जिरो फोर चला गया आई डून नो वाई बट चली एक और सिस्टम दिखाते हैं कमेंट का यूज इतना तो अपने जान लिया इसमें भी बहुत सारी चीज है स्पैम में कैसी बेजते हैं माली कि इसको स्पैम में भेजना है तो इस पर क्लिक करेंगे और इसको स्पैम में डाल देंगे ठीक है spam में आ गया एक तो देखते हैं यहां पर approve my comments का क्या हुआ यहां पर यह था कौन सा वाला देखिए वो वाला comment जो है spam में चला गया यहां से delete होके तो आप इसको यहां से निकाल भी सकते हैं publish कर सकते हैं फिर से delete कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं अब मालें जिके delete करना है ऐसे click करेंगे जितने को delete करना है ऐसे करके अभी मैं 4 को delete कर देता हूँ तो 3 मेरे पास बच गए हैं और यह देखें यह नाम आ जाता है कि this comment has been removed by user इसको यह एसे delete कर सकते हैं इसको delete करेंगे तो यह जो text हा रहा है यह डिलीट हो जाएगा तो मैं बलूँगा कि रिवोब मत कीजिए सिधे डिलीट कर दीजिए आपको अगर डिलीट करना है तो तो देख सकते हैं नेम यूरल वालत ठीक है अपर मैं कमें ठीक है और वो इस कमेंट है यूजर याड में वह भी हट गया है तो यह ऐसे काम करता ह है आपका कमेंट सेक्शन रासा है आपको समझना है कमेंट सेक्शन से आप क्या क्या कर सकते हैं लेकिन एक चीज तो मैंने छोड़ दी वह अभी बताता हूं माल लिए कि आपको अपने website का backlink बनाना है तो आप ऐसे बनाते तो पहले मैं बता दूँ जितने भी आप यहां प यहां से कमेंट करके आपको backlink लेना अपनी site के लिए वह मैं अच्छा नहीं माता हूं आप ले सकते हैं नंबर बढ़ाने के लिए लेकिन यह थोड़ा सा unhealthy भी होता है आपका spam score भी बढ़ा सकता है तो यहां पर मैंने ऐसे ही अपना नाम टाइप किया और अपना URL दे दिया और यहां पर मैं अपना एक नाम देता हूं यहां से मैं एक टाइक को क्लोज कर लेता हूं पहले उसके अंदर मैं अपना value दे दूंगा एक मिनिट यह कहा गया है यहां पर लिगता हूं DM on telegram ऐसा करके तो ऐसे आप links को यहां पर सेंड कर सकते हैं और एक सिस्टम तुम्हें मैं बता नहीं बोल गया चलिए उसको भी बता देते हैं लगले में अपने कि यहां पर आप्रूवल में चला गया को है retraktor अआं तो यहां से अभी आप्रूवल से अड़िंग मॉड़ेशन में जायेंगे नहीं आया देखिए आ गया यहां से इसको अप्रूब करेंगे ठीक है तो ऐसे आप लिंक्स को यहां पर डाल सकते हैं देखिए नेम एन यूरेल अभी तक मेरा कमेंट नहीं आए क्यों यहां पर आगया जैसे कि डीम on टेलिग्राम तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो मेरे को मेसेज वाला खोली जाएगा तो इस पोस्ट पर कमेंट रुआ ठीक है और यहां क्यों नहीं आया मेरे को नहीं लग रहा है हां देखिए अभी आ गया इस पर डीम on टेलिग्राम करेंगे तो यह मेरा टेलिग्राम खोल देगा देख सकते हैं तो ऐसे आप इसमें कमेंट कर सकते हैं अगर आपको यहां पर कौन-कौन से टैग यूज़ कर सकते हैं ऐसे लिखके माई नेम लिखेंगे इसको आप लिंक के लिए भी यूज़ कर सकते हैं. तो भी डाल कर यहाँ पर और एक होता है इंसे क्या होता है अभी देखायता हूं ऐसे मैंने किया letter और यहां पर मैंने इंट के को Just यूज़ कर लिया देखे इसका मतलब क्या होते है अभि मैं इनको यहां से पब्लिस करता हूं कमेंट्स को देखे यहां पर आगया देखे यहीं पे आपको प्रिवियू देख गया कि पोल्टड़ का मतलब यहीं से दिखा लेते हैं लाइब में अगर b tag का यूज़ करेंगे तो आपकी जो text होगी आपका जो backlink होगा आपका comment होगा कुछ ऐसा bold दिखेगा और em tag का यूज़ करेंगे तो ऐसे italic letter में देखने को मिलेगा तो असा है आपको comment का पूरा मामला समझ में आ गया है कि कैसे comment करते हैं क्या क्या features होते हैं और यहां से अब delete भी कर सकते हैं इस comment को और आप वहां से नहीं करना चाहते हैं तो यहां सरे delete comment करके कर सकते हैं थीक है और अभी में refresh करूंना तो देखते हैं क्या आता है यहां पर this comment has been removed by user रहना तो ऐसे आप यहां से भी हलिए कर सकते हैं ृप्लाइ कर सकते हैं इसको क्या बोलना चाहता है नहीं है को और आपके इधा है एक है तो यह था और यह किया अगर कमेंट हुल हह तो आपके मेशा चला इसको आप on कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं अगर आपको email पर जानकारी चाहिए तो बाकि यह जो theme है आपको dkteksonzon.net पर मिल जाएगी क्रोणो नाम है इसका आप उसको सर्च करके ले सकते हैं तो वासा है आपको कमेंट्स का पूरा माजरा समझ में आ गया होगा और ऐसे ही जानकारी के लिए यह प्लेलिस्ट को एक्सेस जरूर कीजिएगा description में लिंक है और बने रही हमारे YouTube चैनल के साथ ब्लोगर के बार में और कुछ जानने के लिए थैंक यू और सबसे बड़ी बात है टेलिग्राम चैनल को जोन कर लिजिएगा हमारे आपको साइट पर मिल जाएगा dktechnalzone.in पर या फिर हमारे description में डाल देंगे हम वहां से अब अपने जो है न हमारे टेलिग्राम चैनल को या और ग्रूप को जोन के लिजिए वहां पर सारी जनकारी हम देते रहते हैं लगवग हर्दम आउनलाइन रहते हैं आप वहां पर आके कुछ पूछी भी सकते हैं थैंक्स